दोस्तों, आजकल हमारे चारों तरफ तरह तरह की छोटी बड़ी बीमारियां फैल रही हैं, जिन बीमारियों के बारे में अब से कुछ साल पहले तक हम जानते तक नहीं थे, जिनके नाम भी हमने कभी नहीं सुने थे, अब ये बीमारियां इतनी कॉमनली देखी जा रही हैं कि जिसका कोई ठिकाना ही नहीं है। क्या आपने कभी सोचा है कि इस तरह की बीमारियां हमारे अंदर आखिर पैदा क्यों होती हैं, इनका क्या कारण होता है? अगर मोटी-मोटी बात की जाए दोस्तों, तो ओवरऑल सभी तरह की बीमारियां पैदा करने के लिए कुछ एक कॉमन फैक्टर्स रेस्पॉन्सिबल होते हैं, जैसे कि पुअर न्यूट्रिशन, कई बार इम्यूनिटी का कमज़ोर हो जाना, बॉडी के अंदर ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस का बढ़ जाना, बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन का बढ़ जाना और कई बार बॉडी के वाइटल ऑर्गन्स का सही ढंग से काम ना कर पाना कुछ ऐसे कॉजेज़ हैं जो कि करीब-करीब हर एक तरह की छोटी बड़ी बीमारी पैदा करने के लिए कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह कोई रोल प्ले करते हैं। और इसलिए अगर इन फैक्टर्स को हम कंट्रोल कर लें तो इस तरह की सभी बीमारियों से हम अपने आप को बचा सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा SuperFood बताने वाला हूं, एक ऐसी चीज़ के बारे में बताने वाला हूं जो कि इन सभी डिजीज़ कॉजिंग फैक्टर्स को काउंटर करती है, जिससे आप ज़िंदगी भर हेल्दी और डिजीज़ फ्री रह सकते हैं और अपने आप को फिट बनाए रख सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस ज़बरदस्त SuperFood के बारे में पूरी डिटेल से। तो दोस्तों, ये SuperFood जिसके बारे में आज मैं आपके साथ बात करने वाला हूं, इसके बारे में और ज़्यादा सस्पेंस ना बनाते हुए मैं आपको बता देता हूं कि इसका नाम है मोरिंगा ओलिफेरा, यानी आम भाषा में अगर हम कहें तो इसको सहजन के नाम से जानते हैं या इंग्लिश में ड्रमस्टिक के नाम से जानते हैं। दोस्तों, मोरिंगा का पेड़ इंडिया में, ख़ासतौर से नॉर्थ वेस्ट इंडिया में काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। इसकी सब्ज़ी अक्सर बनाई जाती है इंडिया में, ख़ासतौर से साउथ इंडिया में इसको बहुत खाया जाता है। सांभर बनाने के लिए इस सब्ज़ी को बहुत कॉमनली यूज़ किया जाता है। आपने कई बार जब सांभर खाया होगा तो उसके अंदर कुछ भिंडी जैसी दिखने वाली मोटी सी एक सब्ज़ी आपने देखी होगी, खाया होगा। यही सब्ज़ी एक्चुअली जो है वो सहजन की सब्ज़ी होती है। लेकिन यहाँ मैं आपको मेडिसिनल यूज़ के लिए Moringa tree का जो पार्ट सजेस्ट करने वाला हूँ दोस्तों, वो सब्ज़ी नहीं है बल्कि वो है इसके पत्ते, इसकी लीव्स। दोस्तों, मोरिंगा के बारे में बहुत सारी साइंटिफिक स्टडीज़ भी हो चुकी हैं और जितने भी पोटेंशियल बेनिफिट्स इसके हैं उनमें से सिर्फ एक मुट्ठी भर फ़ायदों के बारे में ही अभी तक साइंटिफिकली पता चल पाया है। लेकिन इसके असल फ़ायदे जो आयुर्वेदिक टेक्स्ट में लिखे हुए हैं वो अनगिनत हैं, बेशुमार हैं। सबसे पहले बात करते हैं सहजन के पत्तों से मिलने वाले न्यूट्रिशन के बारे में। दोस्तों, सहजन के पत्तों में ज़बरदस्त न्यूट्रिशन होता है और इसी वजह से इसको एक SuperFood कहा जाता है, यानी एक आउट ऑफ द वर्ल्ड वाला फूड। सहजन के पत्तों में protein, iron, vitamin C, vitamin B six, magnesium, vitamin A और विटामिन बी टू काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में होता है और ये सभी वो न्यूट्रिएंट्स हैं जो कि हमारी सेहत को मेंटेन रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं।
इसलिए अगर आप रेगुलर तौर पर सहजन के पत्तों का इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपके अंदर इन न्यूट्रिएंट्स की कभी भी कमी नहीं हो पाएगी और ना ही आपको कोई सिंथेटिक मल्टीविटामिन कैप्सूल या सिरप वगैरह लेना पड़ेगा। दूसरा फ़ायदा जो सहजन के पत्ते खाने से आपको मिलता है वो ये कि ये पत्ते आपकी बॉडी में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम कर देते हैं। दोस्तों, आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो ये नहीं जानते होंगे कि आखिर ये ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस होती क्या चीज़ है। तो देखिए, हमारी बॉडी में जितने भी प्रोसेसेस होते हैं, इन प्रोसेसेस के अंदर कुछ केमिकल रिएक्शंस होने की वजह से कुछ ऐसे फ्री रेडिकल्स यानी कुछ ऐसी चीज़ें निकलती हैं जो कि हमारी अपनी ही बॉडी की सेल्स को डैमेज करने लगती हैं, नुकसान पहुंचाने लगती हैं। बहुत सारी बीमारियां जैसे कि अर्थराइटिस यानी गठिया, डायबिटीज़ और बहुत सारी दिल की बीमारियां इस तरह की ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की वजह से ही पैदा होती हैं। मोरिंगा यानी सहजन के पत्तों में ज़बरदस्त एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, यानी वो चीज़ें होती हैं जो कि इन फ्री रेडिकल्स को न्यूट्रलाइज करती हैं, जिससे हमारी बॉडी में बहुत सारी क्रॉनिक बीमारियां जिनके बारे में अभी मैंने जिक्र किया, इनके होने का रिस्क कम हो जाता है और प्री मैच्योर एजिंग भी काफ़ी हद तक कम हो जाती है, आप ज़्यादा जवान दिखते हैं। दोस्तों, सहजन की पत्तियों का तीसरा फ़ायदा मिलता है आपकी ब्लड शुगर को कंट्रोल में रखने के लिए। सहजन की पत्तियां आपकी ब्लड शुगर को कंट्रोल में रखती हैं। इसके अंदर पाया जाने वाला आइसोथायोसाइनेट नाम का जो एक कंपाउंड है, ये बेसिकली आपकी ब्लड शुगर पे वर्क करता है और इसको कम करने का काम करता है। तो अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं या आप प्री डायबिटिक भी हैं, यानी आपको अभी डायबिटीज़ हुआ नहीं है, आप उसके बिल्कुल स्टेज पे आने वाले हैं, तो ऐसे केसेस में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर अगर आपको अभी डायबिटीज़ भी नहीं है, आप प्री डायबिटिक भी नहीं हैं, लेकिन फैमिली हिस्ट्री आपके अंदर है, तो ऐसे केस में भी एज ए प्रोटेक्टिव मेजर आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी अपनी ब्लड शुगर को कंट्रोल में रखने के लिए। मोरिंगा लीव्स यानी सहजन की पत्तियों का चौथा फ़ायदा दोस्तों आपको मिलता है बॉडी में इन्फ्लेमेशन कम करने के लिए। दोस्तों, इन्फ्लेमेशन भी आप में से बहुत सारे लोग शायद नहीं समझते होंगे, या अगर समझते होंगे तो सोचते होंगे कि सिर्फ सूजन को ही इन्फ्लेमेशन कहते हैं, लेकिन इन्फ्लेमेशन बेसिकली वो प्रोसेस है जिसमें हमारी बॉडी अपने आप को हील करने के लिए काम करती है। ये प्रोसेस बेसिकली हमारे लिए एक प्रोटेक्टिव फंक्शन है, लेकिन अगर ये इन्फ्लेमेशन हमारी बॉडी में ज़्यादा लंबे समय तक रहने लगता है तो इसकी वजह से बहुत सारी बीमारियां होने का ख़तरा भी बढ़ जाता है। प्रोलॉन्ग्ड इन्फ्लेमेशन होने की वजह से हार्ट डिजीज़ होने का ख़तरा, डायबिटीज़ होने का ख़तरा, अर्थराइटिस होने का ख़तरा और कई बार तो कैंसर जैसी बड़ी-बड़ी बीमारियां होने का ख़तरा भी कई गुना बढ़ जाता है। आपने अक्सर देखा होगा कि जब आपको कहीं चोट लग जाती है दोस्तों, तो उस चोट के चारों तरफ का जो हिस्सा होता है, जो स्किन होती है, वहाँ पे लाली सी आ जाती है और थोड़ी सी सूजन सी आ जाती है और वहाँ गर्मी निकलने लगती है। आप जब उसे छूते हैं तो आपको गर्मी का, हीट का सेंसेशन होता है। बेसिकली यही चीज़ इन्फ्लेमेशन होती है। बॉडी के बाहर तो अगर इस तरह का इन्फ्लेमेशन आपके अंदर होता है तो इतनी कोई बड़ी बात नहीं है, धीरे धीरे वो वक्त के साथ ठीक हो जाता है दवाइयाँ वगैरह लेने से। लेकिन अगर आपकी बॉडी के अंदर, आपकी नसों के अंदर, आपकी हड्डियों के अंदर या आपके जोड़ों के अंदर या आपके दिल के अंदर इस तरह का इन्फ्लेमेशन होने लगे तो आपको पता ही नहीं चलता है और ये लंबे समय तक रहता है और इसी वजह से ये आपके लिए घातक हो जाता है। बहुत सारे रिस्क इसकी वजह से आपके अंदर बढ़ जाते हैं। सहजन की पत्तियां हमारी बॉडी के अंदर इस इन्फ्लामेशन को भी कम करती हैं, इसको बढ़ने से रोकती हैं, जिसकी वजह से इस तरह की बहुत सारी बड़ी-बड़ी बीमारियां होने का रिस्क भी हमारे अंदर काफ़ी हद तक कम हो जाता है। सहजन की पत्तियों का पांचवा और आखिरी सबसे बड़ा फ़ायदा जो कि आपको मिलता है वो है इसका कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग प्रॉपर्टी की वजह से। दोस्तों, सहजन की पत्तियां बॉडी में बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कम करती हैं, यानी अगर आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, आप इसकी पत्तियां लेना शुरू कर दें तो कुछ ही दिनों में आपका जो कोलेस्ट्रॉल है वो कम होना शुरू हो जाएगा और इसकी वजह से आपके अंदर दिल की बीमारियां पैदा होने का ख़तरा कम हो जाता है। सहजन की पत्तियां लेने से आपकी बॉडी में एलडीएल कोलेस्ट्रॉल कम होता है और यही एलडीएल कोलेस्ट्रॉल वो है जो कि आपकी नसों में जमता है और ब्लॉकेज पैदा करके हार्ट अटैक या हार्ट डिजीज़ पैदा आपके अंदर करने का रिस्क बढ़ा देता है। आइए अब जानते हैं कि अगर आप सहजन की पत्तियों का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको किस तरीके से इसे लेना है, इसकी डोज क्या होती है। दोस्तों, सहजन की पत्तियों के वैसे तो आजकल बहुत सारे टैबलेट्स और कैप्सूल्स भी मार्केट में आने लगे हैं मोरिंगा के नाम से, लेकिन इसका फ़ायदा लेने के लिए आपको इन टैबलेट्स की या महंगे कैप्सूलों की ज़रूरत नहीं है। सहजन की पत्तियों का पाउडर आप ले सकते हैं और इस पाउडर को रोज़ाना सिर्फ एक टाइम आधा चम्मच लेने से ही आपको इसके ये सारे बेनिफिट्स मिलने शुरू हो जाएंगे जो कि आज मैंने आपको बताए हैं। इसको आप दिन में किसी भी टाइम ले सकते हैं, सिर्फ आधा चम्मच इसका पाउडर लीजिए और उसको एक ग्लास गुनगुने पानी के साथ आप फाँक लीजिए। आप चाहें तो इसको जूस में मिलाकर, छाछ में मिलाकर या शहद के साथ भी या फिर अपनी सलाद के ऊपर डालकर भी खा सकते हैं। दोस्तों, Moringa leaves आपके लिए एक बेहतरीन टॉनिक होती हैं जिनको आप जब तक चाहें और जैसे चाहें इस्तेमाल कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सभी के साथ इस वीडियो को शेयर भी कीजिए। मैं डॉक्टर सलीम आपसे फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.